जय श्री राम दोस्तों, मैं Erlalit.sharma1 आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, आज हम जानेंगे कि वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग हमारा मेन गेट किस दिशा में होना चाहिए। वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग मेन गेट किस दिशा में हमारे लिए लाभदायक होगा और किस दिशा में ये हमारे लिए हानिकारक होगा। वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग चार दिशाएं और चार विदिशाएं होती है। कुल मिलाकर आठ डायरेक्शंस बनती हैं जिसमें हम अपना मेन गेट बना सकते हैं। लेकिन हर दिशा में मेन गेट हमारे लिए लाभदायक नहीं होगा। तो किस दिशा में लाभदायक है और किस दिशा में हानिकारक, वो हम जानेंगे। आठ दिशाएं होने की वजह से मैंने मेन गेट के टॉपिक को आठ टाइप्स में डिवाइड किया है। दोस्तों, जैसे कि मैंने अपनी पहली वीडियो में आपको बताया था कि मैंने मेन गेट से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी को आठ पार्ट्स में डिवाइड किया है। तो सात पार्ट आपने देखे होंगे, यदि नहीं देखे तो हमारे चैनल पर जाकर या आई बटन पर क्लिक करके आप वो सभी पार्ट्स देख सकते हैं। तो आज हम मेन गेट किस दिशा में बनाएं, इससे संबंधित आखिरी टाइप एट्थ पार्ट को देखेंगे, सुनेंगे कि इस किस दिशा में मेन गेट बनाने से हमें लाभ होगा और किस दिशा में होने से हमें हानि होगी। उत्तर से पश्चिम दिशा में आने वाले स्थान पर यदि हमारा मेन गेट बनाया जाए तो दोस्तों वो हमारे लिए किसी प्रकार से भी लाभदायक नहीं होगा। ऐसी जगह पर बना मेन गेट परिवार के सदस्यों को बहुत हानि पहुंचाएगा। इसमें रहने वाले सदस्यों की मन की स्थिति स्थिर नहीं रहेगी, अर्थात वो भटकते रहेंगे, कभी भी एक जगह पर टिक कर नहीं रह सकेंगे। ना तो बिजनेस में तरक्की होगी, ना ही नौकरी में प्रमोशन मिलेगी। उत्तर वायु कोण में बनने वाला मेन गेट हर प्रकार से हानि पहुंचाने वाला होता है। इसमें रहने वाले सदस्यों का मन बहुत चंचल हो जाता है, जो कि चंचल से मतलब उनका मन एक जगह पर नहीं टिकता। वो कभी कुछ और कभी कुछ करने की सोचते हैं, लेकिन कर कुछ भी नहीं पाते, अर्थात वो भटकते रहते हैं। तो दोस्तों, इसलिए हमें भूल कर भी उत्तर से पश्चिम दिशा वाली जगह पर अपना मेन गेट कभी नहीं बनाना चाहिए। तो आज हमने मेन गेट कहाँ बनाएं इससे संबंधित सभी आठ वीडियोस कंप्लीट कर लिए हैं। यदि आपको इससे संबंधित और किसी भी तरह की जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या मुझे मेल भी कर सकते हैं। मेरा नंबर और मेरे चैनल में आपको मेल आईडी दोनों मिल जाएंगे।
दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही साथ लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।